So hello everyone, I hope आप लोग Artificial Heart के बारे में जानते होंगे। जी हाँ, जब किसी इंसान को किसी तरह की heart इशू आती है और डॉक्टर उसे Heart transplantation के लिए बोलते हैं और उस समय अगर कोई heart डोनर नहीं है तो ऐसे केसेस में क्या होता है कि Artificial Heart का यूज़ किया जाता है ताकि उस पर्सन को फॉर the timing बचाया जा सके। और आपको मैं बता दूं कि इस Artificial Heart की कीमत जो होती है इंडिया में, इसके ट्रांसप्लांटेशन की कॉस्ट ऑलमोस्ट 80 लाख से लेके 1.2 करोड़ तक होती है। और मोर देन 80% जो ये Artificial Heart आते हैं वो आपको इम्पोर्टेड होते हैं, मतलब दूसरे कंट्री से खरीदा जाता है, और 20% ही हमारे देश में इसकी मैन्युफैक्चरिंग होती है। और इस Artificial Heart की इंपॉर्टेंस इसलिए भी ज़्यादा है क्योंकि जब आपको डोनर की ज़रूरत होती है तब आपको मिलता नहीं डोनर, और रिपोर्ट ये बताती है कि लेस देन 1% को डोनर मिलता है उस समय जब उसकी रिक्वायरमेंट होती है। इस, इसीलिए Artificial Heart जो है बहुत इंपॉर्टेंट होगा लाइफ को सेव करने के।